नमस्कार, मेरा नाम है नील, Drishti IAS के EDITORIAL analysis में आज आपका फिर से स्वागत है। जिस संपादकीय की चर्चा हम आज कर रहे हैं, उसे लिखा है टीपी श्रीनिवासन साहब ने, जो भारत के पूर्व राजदूत रहे हैं, और यह संपादकीय जीएस पेपर टू के आईआर खंड के लिहाज से इम्पोर्टेंट है। क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि ये 2021 में भारत के विदेश नीति के समक्ष क्या-क्या समस्याएं रही और क्या-क्या अचीवमेंट्स रहे भारतीय विदेश नीति के, उन सब के संदर्भ में बात करता है ये संपादकीय। आगे बढ़ने से हम पहले बता दें कि कोरोना संक्रमण के लगातार बढ़ते मामलों के चलते इस प्रोग्राम को अभी कुछ दिनों तक वॉइस ओवर बेस्ड भेजा जाएगा। स्थितियां सामान्य होते ही प्रोग्राम फिर से पूर्व रूप में प्रसारित किया जाएगा। आपके सहयोग के लिए धन्यवाद। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले टीपी श्रीनिवासन साहब कह रहे हैं कि वो अपने कलीग के लिए, अपने सहकर्मी के लिए, जो कि अभी वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उनके तारीफ़ कर रहे हैं, उनके लिए चिंता जता रहे हैं। बहुत संजीदा बात है, लेकिन हमारे एग्ज़ाम के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। बस हमें ये ध्यान रहना चाहिए कि जो अभी हमारे विदेश मंत्री हैं वो इससे पहले फॉरेन सेक्रेटरी रहे थे, यानी कि जिनको कहा जाता है करियर ब्यूरोक्रेट। इस प्रकार से वो करियर ब्यूरोक्रेट थे। अभी वो राजनीति का हिस्सा हैं, राजनीति में हैं और इस समय भारत के विदेश मंत्री हैं। तो इस शुरुआत में कुछ कहा नहीं गया है एग्ज़ाम के लिहाज से महत्वपूर्ण, तो आगे बढ़ते हैं। इस स्लाइड में संपादकीय इस बात पर मुड़ा है कि 2021 को एक बहुत इम्पॉर्टेंट साल होना था, ये शुरुआत से ही पता था। इसलिए, केवल इसलिए नहीं क्योंकि एक महामारी और पेंडेमिक फैला हुआ था, बल्कि हमने देखे कि अलग-अलग देशों में जो चुनाव हुए थे उसके बाद जो नेता उभर कर आए हैं उससे भी वैश्विक परिस्थितियां काफ़ी बदल चुकी हैं। वो वैश्विक परिस्थिति केवल भारत में नहीं बदली है 2019 के चुनावों के बाद, जिस तरीके से रूस में पुतिन शक्तिशाली हुए हैं, चीन में शी जिनपिंग शक्तिशाली हुए हैं, टर्की में एर्दोगन शक्तिशाली हुए हैं, इन सब का कहीं ना कहीं दुनिया की स्थितियों पर, जियोपॉलिटिक्स पर एक असर पड़ना तय था। इसलिए भी 2021 को एक इम्पॉर्टेंट साल होना था। और उसके बाद वो कहते हैं कि प्रधानमंत्री जो कि डिसाइसिव, निर्णायक, निर्णय लेने में कुशल प्रधानमंत्री माने जाते हैं, और वर्तमान विदेश मंत्री, वो दोनों इन चुनौतियों पे खरे उतरे हैं, ऐसा ही संपादकीय कहता है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे संपादकीय कहता है तो 2021 में प्रायोरिटीज़ क्या थी हमारी। संपादकीय कहता है कि वैसे तो अमेरिका में जो राष्ट्रपति चुनाव हुए उसके बाद राष्ट्रपति बदले गए, उसके बाद जो बदलाव हुए, यानी ट्रंप के बाद जो बाइडन आए और वहाँ की विदेश नीति में बदलाव आया, वही अपने आप में काफ़ी बड़ी चीज़ थी, काफ़ी बड़े बदलाव थे, लेकिन वो सब कुछ छोटा पड़ गया जो कोरोना महामारी ने जो बदलाव पूरी दुनिया में लाए। तो उसके बाद संपादकीय कहता है कि उस दौरान भारत की जो एक छवि रही, शुरुआत में जो उफान दिखा, वो भारत उससे सेफ रहा। लेकिन उसके बाद जब दूसरी लहर आई 2021 में तो सारे दावे जो थे भारत के, वो धरे के धरे रह गए। भारत जिसको दुनिया के फार्मेसी, दुनिया के दवाखाने के तौर पे जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि दुनिया की जेनरिक मेडिसिन्स का बहुत बड़ा हिस्सा भारत में बनता है और वो दुनिया के बहुत सारे देशों को सप्लाई होता है। तो हुआ ये कि दूसरी लहर के समय भारत के वो सारे दावे कि हमारा हेल्थ केयर सिस्टम तैयार है किसी भी महामारी के लिए, वो दावे थोड़े धूमिल हुए। भारत ने बुरी परिस्थितियाँ देखी और हर ग्लोबल फोरम ने भारत को मदद का हाथ बढ़ाया। इसके बाद संपादकीय आगे बढ़ता है और कहता है कि 2021 में अगली सबसे बड़ी चीज़ जिससे पूरा जो विदेश नीति थी भारत की और पूरी नीति भी थी भारत की, वो उससे ऑक्यूपाइड रही, वो थी चीन और भारत के बीच जो सीमा विवाद है लद्दाख में, वो फिर से सुलगने लगा। तो इस संपादकीय कहता है कि इसके लिए तीनों चीज़ें अपनाई गई हैं। डायलॉग यानी बातचीत से भी रास्ता तलाशने की कोशिश होती रही है। मिलिट्री प्रिपेयर्डनेस यानी कि सैनिक तैयारी, जो सैन्य तैयारी की आवश्यकता है वो भी हो रही है, और इकोनॉमिक प्रेशर भी यानी कि एंटी डंपिंग ड्यूटीज़ लगाई जा रही है चाइना से आने वाले सामानों पर या दे, दूसरे देशों के साथ सप्लाई चेन, आपूर्ति की जो पूरी चेन होती है उसको चाइना से मुक्त रख के एस्टेब्लिश करने पर बात हो रही है। ख़ासतौर पे जापान और भारत के बीच इस तरह की बातचीत हुई कि सप्लाई चेन को लेकर जो डिपेंडेंसी है चीन पर दुनिया की, उसको कम करने की ज़रूरत है। तो अभी ये सब वर्क इन प्रोग्रेस ही है, यानी इस पर काम जारी है। अगला जो डिस्प्यूट रहा विदेश नीति के समक्ष वो अफ़गानिस्तान रहा, और वो जितनी उम्मीद थी उससे ज़्यादा बड़ी समस्या बन के उभरा। वो इसलिए भी बड़ी समस्या बन के उभरा क्योंकि पाकिस्तान, चीन, ईरान, रूस, ऐसा लगने लगा कि इन सब के जो हित हैं वो एक और हैं और भारत और अमेरिका के हित एक और हैं। लेकिन अभी भी भारत के विदेश मंत्रालय ने जिस प्रकार का रुख अख्तियार करके रखा है उसमें भारत ने अधिक से अधिक ध्यान अफ़गानिस्तान, अफ़गानिस्तान के अवाम और आतंकवाद की रोकथाम पर ही केंद्रित रखा है अपना ध्यान। ना तो जो चीनी उपनिवेशवाद एक किस्म का हो रहा है अफ़गानिस्तान में उस पर कोई ज़्यादा बात की है, ना ही दुनिया के दो फाड़ होने पर बात की है कि अफ़गानिस्तान में कैसे दुनिया फिर से दो ध्रुवों में, दो नए ध्रुवों में बढ़ती दिख रही है। भारत का ध्यान दूसरी चीज़ों पर रहा है। तो अफ़गानिस्तान का मसला भी अब तक विदेश नीति ने ऐसे हैंडल किया है। इसके बाद ये संपादकीय आगे बढ़ता है और कहता है कि क्लाइमेट चेंज यानी या फिर कई इस तरह की रिपोर्ट्स आना कि भारत में लोकतंत्र का स्तर नीचे गिरा है।
इन सब चीज़ों पर भारत ने बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है। हालांकि ये संपादकीय ये भी कहता है कि साल का अंत होते होते भारत ने कुछ कमिटमेंट्स क्लाइमेट चेंज को लेकर किए हैं, जिस पर हम अलग संपादकीय में बात कर चुके हैं। ग्लासगो में जो सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स की मीटिंग हुई थी उसमें प्रधानमंत्री ने अनेक वादे किए हैं, पंचामृत का वादा किया है, उन सब पर हम बात कर चुके हैं। इसके अलावा संपादकीय कहता है कि यूएन रिफॉर्म पर, यानी संयुक्त राष्ट्र में सुधार होने हैं, उस पर कोई बात आगे बढ़ी नहीं है और भारत ने भी अपनी स्थिति को वही बना के रखा है कि हम इसमें सुधार चाहते हैं, लेकिन अपनी शर्तों से भारत पीछे नहीं हटा है कि हमें वीटो का अधिकार नहीं चाहिए कि चाहिए। इस तरह की बात पर भारत इसलिए भी आगे नहीं बढ़ा है क्योंकि संयुक्त राष्ट्र में सुधार की बात बहुत जोर शोर से आगे बढ़ ही नहीं रही है। उसके बाद संपादकीय कहता है कि इस पूरे साल भारतीय विदेश नीति इसलिए भी बहुत बिजी रही क्योंकि भारत ने ये खुलापन दिखाया, ये ओपननेस दिखाई कि वो अपने पारंपरिक दोस्तों के साथ तो कंफर्टेबल है ही, वो अपने विदेश नीति में उन देशों के साथ भी कुर्सी पे बैठ सकती है, बातचीत की मेज पर बैठ सकती है जो उसके पारंपरिक मित्र नहीं माने जाते या कई बार पारंपरिक शत्रु भी माने जाते हैं। तो इसी पर ये संपादकीय कहता है कि भारत ने एक प्रकार का एक मिलिट्री अलायंस जिसको कहा जा रहा है क्वाड, जिसमें चार देश शामिल हैं, भारत, जापान, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया, उसमें अपने एंगेजमेंट को और बढ़ाया। जो ऑकस है, A U K U S, AUKUS क्या है? ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड किंगडम यानी इंग्लैंड और अमेरिका, इन तीन देशों का एक प्रकार का अलायंस है और जिसको वेस्टर्न क्वाड कहा जा रहा है। तो मेन क्वाड की तो हमने चर्चा कर ली, एक कहा जा रहा है कि वेस्टर्न क्वाड है, यानी क्योंकि भारत के पश्चिम में है तो उसमें अमेरिका, इसराइल और संयुक्त अरब अमीरात को उसका सदस्य माना जा रहा है। तो इन सब समूहों को एक प्रकार से भारत एक्सेप्टेंस दे रहा है, कुछ में भागीदार भी है। तो ये बता रहा है कि भारत अपनी जो पुरानी छवि थी विदेश नीति में कि उसको बहुत सेफ चलना है या मिलिट्री अलायंसेस से बचना है, उस छवि को भारत ने तोड़ा है और वो कुछ ज़रूरतों के चलते तोड़ा है। बात की आगे बढ़ता है तो कहता है कि चीन के साथ कमांडर लेवल पर भी बातचीत होती रही है और डिप्लोमेट लेवल पर भी बातचीत होती रही है, यानी कूटनीति के स्तर पर भी बात होती रही है। ये बातचीत तब भी होती रही जबकि जो सुधार की गति है वो बहुत धीमी है और साथ ही चीन उन कई एग्रीमेंट्स से पीछे हटता दिखा जिन्होंने इतने वर्षों तक भारत और चीन की सीमा पर शांति को इंश्योर किया था। साफ तौर पे ये इशारा उन्नीस सौ तिरानवे के सीज फायर एग्रीमेंट की ओर है, जिसको भारत ने कहा कि एक प्रकार से चीन ने उसका उल्लंघन किया है। इसके अलावा संपादकीय कहता है कि रूस के साथ भी भारत अपने समझौते पर आगे बढ़ा। एस फोर हंड्रेड मिसाइल की डील जो थी वो आगे बढ़ी, भले ही अमेरिका का जो काटसा है, एक्ट है, अमेरिका ने पास किया है कि कोई भी देश रशिया से, रूस से, क्योंकि रूस पर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगे हैं, तो रूस से अगर मिलिट्री साजो सामान खरीदता है तो अमेरिका उस देश से जुड़े बिजनेसेस पर प्रतिबंध लगा सकता है, उस देश पर कई सैंक्शंस लगा सकता है। लेकिन भारत अब तक एक प्रकार से अपवाद के रूप में आगे बढ़ता रहा है और रूस के साथ अपनी एस फोर हंड्रेड मिसाइल की डील पर आगे बढ़ता रहा है। इसके अलावा भारत ने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो समूह है जिसमें वो और पाकिस्तान दोनों मेंबर हैं, उसमें भी पार्टिसिपेट किया और इस पार्टिसिपेशन के बावजूद अफगानिस्तान पर उसने पाकिस्तान और चीन से अलग अपना रुख अख्तियार किया। उसके बाद संपादकीय कहता है कि शायद जो बदलती हुई भू राजनीतिक स्थिति है, इसके चलते भारत ने जो अपनी प्रेसिडेंसी उसको मिली है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की अगस्त 2021 में, उसको बहुत तरजीह दी, बल्कि उसके सेशन को अनप्रेसिडेंटेड तौर पर प्रधानमंत्री ने खुद चेयर किया और भारत ने कई अहम मुद्दों पर दुनिया का ध्यान आकर्षित किया, समुद्री सिक्योरिटी, मैरीटाइम सिक्योरिटी पर, शांति मिशंस को लेके और आतंकवाद विरोधी अभियानों को लेकर एक पॉलिसी बनाने की बात भारत ने उस फोरम से की। संपादकीय कहता है कि इससे भले ही ये कहना जल्दबाजी होगी कि भारत को सिक्योरिटी काउंसिल की जल्दी ही परमानेंट मेंबरशिप मिल जाएगी, इसकी बात, जिसकी डिमांड भारत बहुत सालों से करता रहा है, इसकी बात हमने जस्ट थोड़ी देर पहले की भी, संयुक्त राष्ट्र में सुधारों की बात जब हमने की। लेकिन ये संपादकीय कहता है कि ये कहना तो बहुत जल्दबाजी होगी कि ये सुधार होने ही वाले हैं, लेकिन जो भारत की प्रेसिडेंसी रही यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की, उसने भारत की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लीडरशिप क्षमता को डेमोन्स्ट्रेट किया। उसके बाद संपादकीय आगे कहता है कि फॉरेन सेक्रेटरी साहब म्यांमार गए थे, जबकि आंग सान सू की और कई दूसरे जो लोकतांत्रिक नेता हैं उनको जेल में डाला गया है। तो इससे कई लोग कह सकते हैं कि भारत ऐसे समय में म्यांमार कैसे जा सकता है, वो वहाँ के मिलिट्री शासन को क्या एक प्रकार से लेजिटिमेसी दे रहा है, एक प्रकार से उसको वैधता दे रहा है। लेकिन ये संपादकीय कहता है, और हमने पहले भी एक दूसरे संपादकीय में जिक्र किया था कि ये केवल ये दिखाता है कि भारत अपने हितों को साधते हुए सभी से बात करने के लिए तैयार है और उस बातचीत के थ्रू वो अपने हितों को साधना चाहता है, ना कि बातचीत बंद रखे या दूसरे तरीकों से वो हितों को साधने की कोशिश कर रहा है। साथ ही भारत की कोशिश ये भी है कि म्यांमार के केस में उदाहरण के तौर पर बातचीत शुरू रखना या शुरू करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि अगर भारत उस मैदान को खाली छोड़ देता है तो वो मैदान चीन के लिए खाली हो जाता है। अंत की ओर बढ़ते हुए संपादकीय कहता है कि दो मामलों में अभी हम कह सकते हैं कि भारत के समक्ष 2021 के अंत में भी वो चुनौतियाँ कायम रहती हैं जो शुरुआत में थी। वो दो मामले हैं चीन और अफ़गानिस्तान के मामले। चीन में अभी तक हम ये इंश्योर नहीं कर पाए हैं कि अशांति से पहले की जो स्थिति थी हाल में वो वापस हो जाए। शायद इसका कारण ये भी है कि चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग कमज़ोर दिखना अफोर्ड नहीं कर सकते हैं चीन की अपनी घरेलू राजनीति को देखते हुए। लेकिन वो जो भी हो, एक बड़ा चैलेंज भारत के सामने आगे के साल में ये रहेगा कि कैसे शांतिपूर्ण तरीके से जो भारत चीन सीमा विवाद है उसको सुलझाया जाए या उसको आगे और ख़राब होने से रोका जाए। जहाँ तक बात है अफ़गानिस्तान की, ये भी एक ऐसा चैलेंज है जो इस पूरे साल भारत के सामने बना रहेगा, क्योंकि भारत ने ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस यानी मानवाधिकार के आधार पर अफ़गानिस्तान को मदद देना शुरू किया है। दवाइयाँ भेजी गई, अनाज भेजे गए और हाल ही में वैक्सीन की एक खेप भी वहाँ पे कल परसों ही भेजी गई थी। लेकिन इसके बावजूद भारत ने जो लिमिटेड एंगेजमेंट शुरू किया है, लिमिटेड एंगेजमेंट से हमारा तात्पर्य है कि अभी हम तालिबान सरकार से आधिकारिक तौर पर कोई बातचीत नहीं कर रहे, लेकिन वहाँ के लोगों की जो आवश्यकताएं हैं उसको पूरा करने के लिए हम वहाँ पर मौजूद हैं और इसी के थ्रू हम वहाँ पे उस देश में अपने उस पड़ोसी देश के साथ अपने संबंध भी कायम रखे हुए हैं। लेकिन ये चैलेंज बना हुआ है कि वैश्विक बिरादरी जो है, विश्व के सारे देश जो हैं, इस केस में तालिबान के प्रति और पाकिस्तान और चीन के बढ़ते दखल के प्रति क्या रुख लेते हैं, तो ये भी एक चैलेंज है जिसकी नियति 2022 में लिखी जाएगी, जिसके प्रति भारत को सजग रहना होगा। बट इन सब के बाद संपादकीय कहता है कि इन सब के बावजूद, इन दो चैलेंजेस के बावजूद भारत का जो नया तरीका है डिप्लोमेसी का, कूटनीति का, यह विश्व के भविष्य को तय करने में एक अहम भूमिका निभाएगा, ऐसा इस संपादकीय का मानना है। ये था आज का महत्वपूर्ण संपादकीय। मिलते हैं कल के महत्वपूर्ण संपादकियों के साथ अगले एपिसोड में। धन्यवाद।